भगवान विश्वकर्मा, सृष्टि के दिव्य शिल्पकार। भगवान विश्वकर्मा हिंदू धर्म के महान शिल्पकार और देवताओं के वास्तुकार के रूप में पूजनीय है। उन्हें सृष्टि के रचनाकार, निर्माता और वास्तुकला एवं यांत्रिकी के जनक के रूप में माना जाता है। पौराणिक कथाओं और धर्मग्रंथों के अनुसार भगवान विश्वकर्मा ने देवताओं के महल, अस्त्र शस्त्र और स्वर्गीय यंत्रों की रचना की। उनकी महिमा और योगदान के कारण उन्हें दिव्य इंजीनियर और वास्तुकला के भगवान के रूप में सम्मानित किया जाता है। भगवान विश्वकर्मा की उत्पत्ति। भगवान विश्वकर्मा की उत्पत्ति से संबंधित कई कथाएं पुराणों और हिंदू धर्मग्रंथों में मिलती हैं। एक प्रमुख कथा के अनुसार वे ब्रह्मा जी के मानस पुत्र माने जाते हैं। जब ब्रह्मा जी ने सृष्टि के निर्माण की योजना बनाई तो उन्होंने अपनी शक्ति से पांच पुत्रों की उत्पत्ति की, जिनमें से एक भगवान विश्वकर्मा थे। उन्हें सृष्टि के निर्माण का कार्य सौंपा गया, क्योंकि वे इस कार्य में अत्यंत कुशल और निपुण थे। उनके हाथों से बनाए गए सभी निर्माण अद्वितीय और दिव्य होते थे। कुछ अन्य कथाओं के अनुसार भगवान विश्वकर्मा समुद्र मंथन के समय उत्पन्न हुए थे। उन्होंने उस समय देवताओं और असुरों के बीच उत्पन्न कई अद्भुत वस्तुओं का निर्माण किया। इसके साथ ही वे सभी अस्त्र शस्त्र, जिनका उपयोग देवता अपने शत्रुओं से रक्षा के लिए करते थे, भगवान विश्वकर्मा द्वारा निर्मित थे। भगवान विश्वकर्मा का योगदान। भगवान विश्वकर्मा ने देवताओं के लिए कई अद्भुत निर्माण किए, जो हिंदू पौराणिक कथाओं में प्रसिद्ध हैं। उन्होंने विभिन्न महलों, यंत्रों, नगरों और अस्त्र शस्त्रों का निर्माण किया, जो उनकी महान शिल्पकला और वास्तुकला के प्रतीक हैं। उनके द्वारा किए गए कुछ प्रमुख निर्माण निम्नलिखित हैं। एक, स्वर्गलोक। स्वर्ग, जो देवताओं का निवास स्थान माना जाता है, भगवान विश्वकर्मा द्वारा निर्मित है। इसे उन्होंने देवताओं के लिए एक दिव्य स्थान के रूप में तैयार किया, जहां सभी देवता निवास करते हैं। स्वर्ग को उनकी कारीगरी और वास्तुकला की उत्कृष्ट मिसाल माना जाता है, जहां अद्भुत महल, बाग और अन्य सौंदर्य से भरी चीजें हैं। दो, द्वारका नगरी। भगवान श्री कृष्ण की नगरी द्वारका को भी भगवान विश्वकर्मा ने ही निर्मित किया था। जब श्री कृष्ण ने मथुरा छोड़ने का निर्णय लिया, तो उन्होंने समुद्र के किनारे एक सुंदर और मजबूत नगरी द्वारका की स्थापना की। यह नगरी वास्तुकला की दृष्टि से अद्वितीय थी और इसकी सुंदरता और संरचना की प्रशंसा सभी करते थे। तीन, पुष्पक विमान। पौराणिक कथाओं में वर्णित पुष्पक विमान एक अद्वितीय विमान था, जिसे भगवान विश्वकर्मा ने रावण के लिए बनाया था। यह विमान विशेष रूप से अद्वितीय था क्योंकि यह अपने उपयोगकर्ता की इच्छा के अनुसार परिवर्तित हो सकता था। श्रीराम द्वारा रावण का वध करने के बाद यह विमान श्रीराम को प्राप्त हुआ और उन्होंने इसका उपयोग अयोध्या लौटने के लिए किया।
चार, इंद्र का वज्र। भगवान इंद्र के सबसे प्रमुख अस्त्र वज्र का निर्माण भी भगवान विश्वकर्मा ने किया था। इस वज्र को बनाने के लिए ऋषि दधीची की अस्थियों का उपयोग किया गया था। वज्र इतना शक्तिशाली था कि इससे असुरों का नाश किया जा सकता था और यह इंद्र का सबसे प्रिय और शक्तिशाली हथियार बन गया। पाँच, सोने की लंका। रावण की सोने की लंका भी भगवान विश्वकर्मा द्वारा निर्मित थी। इसे उन्होंने कुबेर के लिए बनाया था, लेकिन बाद में रावण ने इसे अपने अधिकार में ले लिया। लंका का ये महल अद्भुत वास्तुकला और शिल्प का उदाहरण था, जिसकी भव्यता और सौंदर्य की प्रशंसा पौराणिक कथाओं में की जाती है।
भगवान विश्वकर्मा की पूजा और महत्व। भगवान विश्वकर्मा की पूजा विशेष रूप से शिल्पकारों, कारीगरों, निर्माण कार्यों से जुड़े लोगों और इंजीनियरों द्वारा की जाती है। उनके आशीर्वाद से कारीगर अपने कार्य में कुशलता प्राप्त करते हैं और निर्माण कार्यों में सफलता प्राप्त करते हैं। विश्वकर्मा पूजा भारत में विशेष रूप से कारखानों, उद्योगों, वर्कशॉप्स और शिल्पकारों के स्थानों पर मनाई जाती है। इस दिन लोग अपने उपकरणों और यंत्रों की पूजा करते हैं और भगवान विश्वकर्मा से अपने कार्य में सफलता और समृद्धि की प्रार्थना करते हैं। विशेषकर निर्माण कार्यों से जुड़े लोग, जैसे कि बढ़ई, लोहार, इंजीनियर, आर्किटेक्ट और अन्य तकनीकी कार्य करने वाले लोग, भगवान विश्वकर्मा की पूजा बड़े धूमधाम से करते हैं। विश्वकर्मा पूजा। विश्वकर्मा पूजा हर साल 17 सितंबर को मनाई जाती है। इसे एक शुभ दिन माना जाता है, जब कारीगर और शिल्पकार अपने उपकरणों और यंत्रों की सफाई करके उनकी पूजा करते हैं। ये दिन विशेष रूप से उन लोगों के लिए महत्वपूर्ण होता है जो निर्माण, शिल्पकला और तकनीकी कार्यों से जुड़े होते हैं। इस दिन लोग अपने कार्यस्थलों को सजाते हैं और भगवान विश्वकर्मा की मूर्ति या चित्र की पूजा करते हैं।
भगवान विश्वकर्मा की शिक्षा। भगवान विश्वकर्मा की कथा हमें ये सिखाती है कि परिश्रम, कुशलता और रचनात्मकता का जीवन में विशेष महत्व है। वे न केवल सृष्टि के रचनाकार थे, बल्कि उन्होंने हमें ये संदेश दिया कि हर कार्य को पूरी निपुणता और समर्पण के साथ करना चाहिए, चाहे वह निर्माण का कार्य हो, शिल्प हो या यांत्रिकी हो। भगवान विश्वकर्मा का जीवन और उनका योगदान हमें ये प्रेरणा देता है कि हम अपने कार्यों में कुशल बने और अपने कौशल का उपयोग समाज और मानवता की भलाई के लिए करें।
भगवान विश्वकर्मा की पूजा से हमें ये भी सीख मिलती है कि हमें अपने उपकरणों और यंत्रों का आदर करना चाहिए। कारीगरों और तकनीकी कार्यों से जुड़े लोग अपने उपकरणों से ही अपनी आजीविका कमाते हैं, इसलिए इनका सम्मान और इनकी सही देखभाल करना आवश्यक है।